नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राज मोहन तिवारी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम खबरों से खबरदार में। देखिए, अभी विधानसभा चुनाव में एक वर्ष से अधिक का समय बाकी है, लेकिन उसके पहले ही बिहार में सियासत जोर पकड़ रही है। अब दांव पेच तो हम देख रहे थे, पार्टियां किस प्रकार से जातीय समीकरणों को साध कर आगे की रणनीति बना रही हैं, हम वो भी देख रहे थे, लेकिन अब पार्टी छोड़ने का भी सिलसिला नेताओं ने शुरू कर दिया है। राजद के राष्ट्रीय महासचिव के पद पर तैनात पूर्व मंत्री श्याम रजक ने राजद छोड़ दिया है और शायराना अंदाज में जो बातें कही हैं, लालू तेजस्वी दोनों के लिए मुश्किल खड़ी कर सकती है। कितना बड़ा नुकसान राजद को इससे होने वाला है, हम इस पर विस्तार से चर्चा जरूर करेंगे, लेकिन इसके साथ ही साथ एन डी ए में भी कुछ बदला बदला नज़ारा देखने को मिल रहा है। जहां कुछ समय पहले तक एन डी ए में केवल और केवल चिराग पासवान की ही पूछ देखने को मिल रही थी, लेकिन अब जो नवनियुक्त बी जे पी के प्रदेश अध्यक्ष हैं दिलीप जायसवाल, उन्होंने पशुपति कुमार पारस को भी भाव देना शुरू कर दिया है और इसके लिए उन्होंने रालोजपा कार्यालय में जाकर पशुपति कुमार पारस से मुलाकात की। अब इस मुलाकात से चिराग पासवान की छटपटाहट कितनी होगी, हम इस पर भी चर्चा करेंगे। बात करने के लिए वरिष्ठ पत्रकार रवि रंजन जी हैं और वरिष्ठ पत्रकार प्रवीण बागी जी हैं। सबसे पहला सवाल तो श्याम रजक को लेकर, पहले जदयू में थे, फिर राजद में आए और अब राजद से भी इस्तीफा, किस तरीके से इस पूरे घटनाक्रम को देख रहे हैं?
ये देखिए, कोई चौंकाने वाली खबर नहीं है। श्याम रजक की जो स्थिति हो रखी थी राजद में, उससे ये लग रहा था कि वो किनारे कर दिए गए हैं। फिर भी उन्होंने इतने दिनों तक धैर्य से प्रतीक्षा की कि पार्टी नेतृत्व की कुछ नज़र उन पर पड़ जाए, कुछ ओहदा मिल जाए, तो इस उम्मीद में वो थे। मगर जब देखा कि उन्होंने कि सारे रास्ते बंद हो गए हैं, तब उनके सामने अब कोई विकल्प नहीं था। अगर आपको राजनीति करनी है तो फिर कोई नई राह तलाशनी पड़ेगी। इसलिए श्याम रजक ने पार्टी छोड़ दिया है। मगर ये बहुत लेट से छोड़ा और बहुत इंतज़ार करके छोड़ा। जिस दिन मुन्नी देवी को विधान परिषद में राजद ने भेजा, मुन्नी देवी भी उसी जाति से हैं जिस जाति से श्याम रजक हैं, और वो पहले लालू परिवार के कपड़े धोती थी मुन्नी देवी, उनको उन्होंने भेजा राजद ने विधान परिषद में। उसी दिन श्याम रजक को समझ जाना चाहिए कि राजद ने अपने दरवाजे उनके लिए बंद कर दिए हैं। मगर फिर भी वो मोह में पड़े रहे, तो अब रास्ता साफ हो गया उनका। अब उनके सामने जदयू ही है विकल्प के रूप में।
हम्म हम्म
वो आज जाएं कल जाएं जब भी जाएं वो जदयू में ही जाएंगे।
हम्म
और उनके रिश्ते नीतीश कुमार से भी अच्छे रहे हैं, उनकी सरकार में मंत्री भी रहे हैं वो, तो इसलिए जदयू को भी दिक्कत नहीं होगी। और वहाँ राजद में दिक्कत ये थी कि जिस महागठबंधन में राजद है वो सीट उसी की पार्टी को है, महागठबंधन में शामिल पार्टी को सी पी आई माले को है, फुलवारी की सीट जहाँ से ये जीतते रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
और श्याम रजक छः बार से विधायक रहे हैं, छः बार के, तो सीनियर लीडर हैं, चौहत्तर के आंदोलन में बहुत सक्रिय रहे।
हम्म
और श्याम रजक की खासियत ये है कि वो कार्यकर्ताओं के बीच बहुत लोकप्रिय हैं, क्योंकि वो मदद करते रहे कार्यकर्ता की, नेता के रूप में, जब मंत्री रहे तो मंत्री के रूप में, और एक समय तो इन लोगों की तिकड़ी थी जो लालू प्रसाद के बहुत क्लोज थी, श्याम रजक, राम कृपाल यादव और एक राजीव रंजन, ये तीन लोग जो थे ये बड़े गहरे मित्र हुआ करते थे और लालू प्रसाद भी इन पर आंख मूंद के भरोसा करते थे।
अच्छा। हम्म हम्म
मगर फिर ये तिकड़ी टूट गई, राम कृपाल यादव भाजपा में चले आए, राजीव रंजन जदयू में चले गए और श्याम रजक फिर इधर जदयू में आ गए।
हम्म
तो तिकड़ी टूट गई, अलग अलग बिखर गए लोग। तो श्याम रजक कार्यकर्ताओं के बीच लोकप्रिय रहे हैं और जनता के साथ भी उनका अच्छा कांटेक्ट रहा है।
हम्म
माने जनता से कटे रहने वाले, रूम में बंद होकर पॉलिटिक्स करने वाले नेता नहीं रहे हैं, वो ज़मीन पर की राजनीति करने वाले नेता रहे हैं।
हम्म हम्म
तो उनके आने से निश्चित रूप से जिस पार्टी में वो जाएं, ज़्यादा उम्मीद है कि जदयू में जाएंगे, तो जिस पार्टी में जाएंगे उसको फ़ायदा ही होगा।
श्याम रजक दो हज़ार बीस में जब उन्होंने राजद ज्वाइन किया था, उस दौरान वो मंत्री थे बिहार सरकार में और फुलवारी के विधायक थे। इतना बड़ा ओहदा, विधायकी, ये सब छोड़कर वो राजद में गए होंगे, क्या उम्मीद लेकर गए थे और क्या हो गया?
नहीं, वो थे तो राजद के ही पुराने सिपाही, लेकिन जदयू में उनकी एक कैमरामैन, एक रिपोर्टर ने बातचीत के दौरान उनकी बातचीत को रिकॉर्ड कर लिया था और जो जाके बाद में वो बात नीतीश कुमार को पता चल गई थी और जदयू में उनकी स्थिति बहुत ख़राब हो गई थी।
हम्म हम्म
और वो बातचीत ऐसी बातचीत थी जो मैंने आपत्तिजनक निश्चित रूप से थी। श्याम रजक जो बातें कर रहे थे वो नीतीश कुमार को नागवार गुजरी थी और ये तय था कि उन पर कार्रवाई होगी, तो वो उनको जाना ही था, दूसरा कोई उपाय उनके पास नहीं था।
हम्म होगी।
लेकिन वो एक महत्वाकांक्षा जो श्याम रजक की है वो बहुत बड़ी है और इसी महत्वाकांक्षा के कारण जदयू में भी वो जो जगह चाहते थे और नीतीश कुमार वो जगह देने के लिए उनको तैयार नहीं थे।
वहाँ भी वो एक अपना एक जगह चाहते हैं कि वो बहुत बड़े नेता है पुराने समय निश्चित रूप से। और सुचिता की राजनीति करने वाले लीडर्स में आर जे डी में बहुत कम लोग हैं, जिसमें श्याम रजक को कहा जा सकता है कि वो है। चौहत्तर आंदोलन के समय के उनके पुराने साथियों को अभी भी वो सहायता करते रहते हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी चाहे किसी भी है, तो वो सहायता करते हैं। फुलवारी शरीफ में उनकी अपनी पहचान है। रामकृपाल यादव से ज़्यादा माने वो अपने विधायक, जहाँ से वो विधायक रहते हैं, लोगों से कनेक्ट हैं, तो ये तो बात है। लेकिन पार्टियों में श्याम रजक चुपचाप बैठकर और जो मिल गया वो उसको वो बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, उनको कुछ बड़ा चाहिए होता है।
राजद में तो उन्हें कुछ मिला ही नहीं, सिटिंग विधायक थे फुलवारी के, टिकट नहीं मिला।
नहीं, राजद में तो उनका पंगा हो गया तेजप्रताप यादव से, और तेजप्रताप यादव उनको मैंने चढ़ा रखे थे आंख पर कि इनको कुछ ना कुछ तो करेंगे।
हम्म हम्म
और तेजप्रताप यादव लगातार अपने पिताजी से, ये लालू प्रसाद यादव से कह रहे थे इसको हटाओ, पार्टी से निकालो, ये करो। तो श्याम रजक तो कोप भाजन का शिकार हुए ते, ते, तेजप्रताप यादव के। और जब से तेजप्रताप, उन्होंने तो कहा कि बहन को और उसको गाली दी है, तेजप्रताप ने तो ये कहा कि इन्होंने बहन को गाली दी है, और उन्होंने एक वीडियो, वहाँ भी एक वीडियो ही उनके खिलाफ गया, वीडियो रिकॉर्ड कर लिया, दिखाया वहाँ राजद के ऑफिस में सब लोगों के सामने कि ये गाली बक रहे हैं।
हम्म
हालांकि उन्होंने कुछ ऐसी बातें नहीं कही थी, लेकिन उसमें तो थी बात कि वो जो कह रहे थे। तो दोनों ही जगह पर एक वीडियो क्लिप के कारण, माने जदयू में भी <laughs> उसी के कारण गए और यहाँ भी उसी के कारण वो पार्टी के नेतृत्व के खिलाफ जो बातें करते हुए सुने गए। एक बार तो राष्ट्रीय जनता दल के कार्यक्रम में उन्होंने मुझसे भी कुछ ऐसी बातें कही थी कि ये माने पार्टी की कोई कमी निकाल के कि इसको उजागर करना चाहिए।
हम्म
तो वो चुपचाप नहीं बैठते हैं, और चुपचाप नहीं बैठते हैं तो उनकी जो निष्ठा पर पार्टियां जो हैं वो लग जाता है कि ये निष्ठावान व्यक्ति नहीं है। तो दो बार उनके साथ ये हो गया, एक जदयू में हो गया, माने राजद छोड़ के जदयू में गए, फिर जदयू में भी वही हो गया, फिर राजद में गए और फिर राजद में भी वही हो गया।
हम्म हम्म हम्म
तो अब तो माने एक तरह से रिटायरमेंट की ओर है। लेकिन देखिए, एक बार मैंने उनसे ये बात की थी कि भाई बिहार में दलित नेताओं को लेकर अभी बड़ी असमंजस की स्थिति है कि कौन है दलितों का नेता और दलितों के सवाल को उठाने वाला लीडर कौन है। वो कह रहे एक यूथ लीडर निकलेगा। श्याम रजक खुद बात करते थे कि ये समय आएगा एक यूथ लीडर निकलेगा और दलितों का नेता बनेगा। अब चिराग पासवान दलितों के नेता होंगे कि श्याम रजक उस क्षेत्र में काम करेंगे, क्योंकि दलित संगठन उन्होंने बनाया हुआ है, उसके राष्ट्रीय स्तर लेवल पर उन्होंने एक संगठन बनाया है दलितों के लिए, तो क्या दलितों के लिए वो काम करेंगे? इसमें थोड़ा अभी वो पार्टी कोई ज्वाइन करेंगे कि नहीं करेंगे, इसमें थोड़ा असमंजस है। और इस समय जो सवाल, सबसे बड़ा सवाल देश भर में खड़ा हो गया है दलितों के लिए आरक्षण, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स के लिए, तो उसमें श्याम रजक को एक दिख रहा है कि माने यहाँ पर एक संभावना है और उसमें वो आगे बढ़ सकते हैं, तो श्याम रजक शायद इस दिशा में काम कर सकते हैं।
हम्म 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 सवाल यही है कि पच्चीस का चुनाव है, एक साल से अधिक समय जरूर है, लेकिन तैयारियां तो अभी से शुरू की जाएगी। पिछली बार तो राजद ने टिकट ही काट दिया, लोकसभा में भी श्याम रजक को कुछ हासिल नहीं हुआ, एम एल सी का जैसे आपने कहा मुन्नी रजक को भेज दिया राजद ने, तो अब श्याम रजक की राजनीति क्या होगी? क्या फुलवारी जो विधानसभा है वहीं से वो ताल ठोकेंगे, और क्या वो पार्टी जे डी यू होगी या फिर कोई और हो सकती है?
नहीं, ज़्यादा संभावना है कि जे डी यू ही होगी, क्योंकि जदयू के साथ उनके तालमेल और टेम्परामेंट दोनों मिलते हैं,
बहुत लोग कह रहे हैं कि नीतीश कुमार से बातचीत भी हुई है।
हुई है।
हम्म
मगर एक और ऑप्शन खुला हुआ है ऐसे लोगों के लिए जिनको मौजूदा प्लेटफॉर्म पर कहीं जगह नहीं मिल रही है, तो उनके लिए प्रशांत किशोर का ऑप्शन खुला हुआ है।
हम्म हम्म
और प्रशांत किशोर अपनी अपनी पार्टियों के नाराज़ नेताओं का स्वागत भी कर रहे हैं दिल खोल करके, तो वो अब उनको कितना सूट करेगा श्याम रजक को ये देखना होगा।
हम्म
मगर फर्स्ट प्रायोरिटी हमको लगता है कि जदयू होगी उनकी, और वहाँ नहीं बात बनी तो फिर प्रशांत किशोर का प्लेटफॉर्म तो है ही, सबके लिए खुला हुआ है।
श्याम रजक प्रभाव छोड़ पाएंगे?
श्याम रजक जहाँ रहते हैं वहाँ प्रभाव छोड़ते हैं, क्योंकि जो रवि जी कह रहे थे कि वो कार्यकर्ताओं की मदद करते रहते हैं।
हम्म
चौहत्तर आंदोलन के जो साथी संकट में हैं उनके साथ वो खड़ा होते हैं। पटना में जब वो मंत्री थे या फुलवारी से विधायक थे तो कहीं भी कोई समस्या होती थी, कहीं भी कोई प्रॉब्लम खड़ा होता था, नागरिक समस्याएं होती थी, तो सबसे पहले पहुंचने वालों में श्याम रजक थे। लोग भी उनके पास आते थे समस्याओं के समाधान के लिए, उनके घर में या दफ्तर में हमेशा भीड़ जमा रहती थी। तो ये उनकी लोकप्रियता का सबूत है। मगर धीरे धीरे करके पार्टी की जो इंटरनल पॉलिटिक्स है वो देखिए आजकल मोनोपोली हो गया है लीडरशिप में, कि पारिवारिक पार्टियां हो गई हैं, वो दूसरे किसी नेता को आगे बढ़ने नहीं देती हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो इसलिए उसी राजनीति का शिकार हुए हैं श्याम रजक। वो चौहत्तर आंदोलन से निकले नेता हैं, तो इसलिए वो पारिवारिक वंशवादी राजनीति उनको सूट नहीं करती है या उसके अनुकूल उनका मज मन मिजाज नहीं है, तो इसलिए वो मिसफिट हो जाते हैं सब जगह।
हम्म
अब जदयू में भी वही वन मैन शो है, मगर अब वहाँ थोड़ा सा ये है, लिबर्टी है कि कोई उनका उत्तराधिकारी नहीं है नीतीश जी का, तो इसलिए वहाँ थोड़ी सहजता उनको हो सकती है।
हम्म बिल्कुल। तो श्याम रजक अब विधानसभा चुनाव की तैयारी में लग भी गए हैं, ऐसा लग रहा है। अब वो पार्टी कौन होगी, सिंबल कौन होगा, इसका इंतज़ार करना होगा और वो आगे चलकर सब कुछ पता चल जाएगा। लेकिन देखिए, एन डी ए के अंदर दो लोजपा, एक चिराग पासवान का गुट और दूसरा पशुपति पारस का गुट।
लोकसभा चुनाव के दौरान पशुपति कुमार पारस बिल्कुल किनारे कर दिए गए, चिराग पासवान को अहमियत मिली और उसके बाद से जिस तरीके की लगातार खबरें आ रही थी वो यही दिखा रहा था कि चिराग पासवान ही अब लोक जनशक्ति पार्टी के तौर पर एन डी ए के अंदर मजबूत हैं और केवल और केवल वही दिखाई दे रहे हैं। लेकिन दिलीप जायसवाल, नवनियुक्त बी जे पी के प्रदेश अध्यक्ष, बीते दिन जाते हैं पशुपति कुमार पारस से मुलाकात करते हैं रालोजपा कार्यालय में और उसके बाद अब एक चर्चा छिड़ गई है कि क्या चिराग पासवान और पशुपति कुमार पारस को समझौता करने का दबाव बी जे पी ने देना शुरू कर दिया है। किस तरीके से देख रहे हैं इस मुलाकात को?
देखिए, ये पशुपति पारस लगातार ये इस बात को कह रहे हैं कि वो एन डी ए के साथ हैं।
हम्म
उन्होंने ये कहा कि माने एन डी ए ने उनके साथ धोखा किया, उनको तरजीह नहीं दी गई, उनकी अनदेखी की गई, फिर भी मैं एन डी ए के साथ खड़ा हूँ, ये लगातार वो कहते रहे हैं।
हम्म
तो एक निष्ठा पार्टी के प्रति और गठबंधन के प्रति वो लगातार दिखाते रहे हैं। और ऐसे समय में जब उनको ये दिख रहा है कि उनकी राजनीति खत्म हो रही है, पीरो से ये जो तरारी हो गया विधानसभा, तरारी से एक प्रत्याशी खड़ा करने की बात वो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भी हाल ही में कहा था और ये कहा था कि सभी सीटों पर चुनाव लड़ेंगे।
हम्म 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 हम्म
तो उन्होंने अपना एक प्रेशर पॉलिटिक्स करने की कोशिश की, एक ताकत दिखाने की कोशिश की। अब भारतीय जनता पार्टी ये चाहती है कि इनके साथ जो हुआ धोखा, अब कुछ उनको भी साथ ले लिया जाए, क्योंकि अभी जो है भारतीय जनता पार्टी को ख़ासतौर पर ज़रूरत है कि जो उसके ऊपर एक लग रहा है दलित विरोधी होने का, पिछड़ा विरोधी, अति पिछड़ा विरोधी होने का एक जो आरोप लग रहा है, तोहमत जो लग रही है, उससे किसी तरह से मुक्ति मिले तो ऐसे तमाम लोगों को साथ लेकर चले।
हम्म
पशुपति पारस के पास भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष के जाने का मकसद यही है कि वो सबको लेकर चलना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि गठबंधन मजबूत हो।
हम्म
लेकिन पशुपति पारस कितना वो अब उनके पास क्या बचा है, राजनीति तो अब उनके पास नहीं बची।
हम्म
वो वो दो दिन पहले खगड़िया में ये कहते हुए सुने गए कि अपने भतीजा के तरफ उन्होंने इशारा किया था कि एक व्यक्ति को पांच सीट मिल गया, लेकिन उनके लोग उनको छोड़कर चले गए कि मैं तो संगठन करता हूँ, मैं संगठन हमारे साथ है और हम सब कुछ मेरा लूट गया तब भी हमारे लोग मेरे साथ हैं, ये बात वो कह रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो भारतीय जनता पार्टी को ये लगा होगा कि जो लोग उनके साथ हैं उनको भी समेट कर साथ में लेकर चले। अब ये चिराग पासवान के ऊपर है कि अपने चाचा को कितना तरजीह देते हैं, और मुझे नहीं लगता है कि चिराग पासवान उनको बर्दाश्त करने वाले हैं।
हम्म
चिराग पासवान ने जो एक तरह से ये मनमुटाव जो हुआ है उसमें नहीं होता है भीतर में दिल पर लग जाना, तो चिराग पासवान को दिल पर बात लगी है और वो अपने चाचा को माफ़ करने वाले हैं नहीं।
हम्म
अब भारतीय जनता पार्टी के दबाव में भले कुछ बात बन जाए, राजनीति संभावनाओं का खेल है, अब देखिए क्या होता है।
बिल्कुल। अब कुछ समय पहले एक इंटरव्यू में पशुपति कुमार पारस ये कहते भी सुनाई दिए कि देखिए चिराग पासवान को तो मैंने गोद में खिलाया है, खून तो खून होता है। ये बदले हुए सुर जो है पशुपति पारस के क्या इशारा कर रहे हैं?
ये <clears throat> इसका मतलब साफ हुआ कि पशुपति पारस समझौते के लिए तैयार हैं, मगर वो जिस स्थिति में आज पहुंच गए हैं उसके लिए वो खुद जिम्मेवार हैं।
हम्म हम्म
एक और उनके बड़े भाई रामविलास पासवान का देहांत हो चुका था, यही परिवार के मुखिया थे उसके बाद, तो इनको चाहिए था कि सब कुछ संभाल के सबको साथ लेकर के आगे बढ़ने का। और परिवार के लोग भी चिराग पासवान उनकी माता जी सब इन पर बहुत भरोसा करते थे, बहुत आ, आ, मतलब इनके रहने से लोग एक इत्मीनान का भाव था उस परिवार में।
हम्म
मगर जिस तरीके से इन्होंने छल किया, धोखा किया और पार्टी तोड़ दी और माता और पुत्र दोनों जाकर के इनके घर पर बैठे रहे दो घंटे से ज़्यादा और उन्होंने भेंट तक नहीं की, तो ये बात कभी भूलने वाली नहीं हो सकती।
हम्म हम्म
तो ये चिराग पासवान को हमेशा ये बात सालती रहती है कि चाचा ने हमको संकट में डाला था, और ये उन्होंने खुद नहीं किया पशुपति पारस ने, वो उन्होंने किसी के भड़काने पर, किसी के कान में फुसकने पर ये कार्रवाई की, अपने लाभ के लिए परिवार को तोड़ दिया, जैसे विभीषण ने किया कि उन्होंने, हालांकि वो तुलना यहाँ गलत हो जाएगी, मगर विभीषण को अभी भी लोग एक
हम्म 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 घर का भेदी
घर का भेदी के रूप में ही मानते हैं, उनको अच्छे व्यक्तित्व के रूप में उनको याद नहीं किया जाता है।
हम्म नहीं किया जाता।
तो वही स्थिति पशुपति पारस की भी है, इन्होंने घर तोड़ दिया और कोई कसर नहीं छोड़ी चिराग पासवान को बर्बाद करने में, तो अब भुगत रहे हैं सज़ा। मगर अब सब कुछ उनके हाथ से निकल गया है। मगर ये ज़रूर है कि आज जो दिलीप जायसवाल उनके घर गए तो उससे उनकी उम्मीदें एक बार फिर जगी हैं और एक नई ऊर्जा का उनमें संचार हो गया। जैसे अठारह सौ सत्तावन में बाबू कुंवर सिंह की हड्डियों में नया जोश जागा था, वैसे ही दिलीप जायसवाल के जाने से पशुपति पारस जी के के अंदर भी एक नया जोश आज आ गया होगा। अब क्या बात हुई दोनों के बीच ये तो अभी खुलासा इसका नहीं हुआ है, मगर वही लगता है कि एक बार बीजेपी प्रयास करे कि दोनों घड़े एक बार फिर साथ आ जाएं और मिलजुल करके राजनीति करें, उसमें इनकी भी प्रतिष्ठा रह जाएगी, चिराग पासवान की भी प्रतिष्ठा रहेगी।
हम्म ये हाल में जो पशुपति पारस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था, तरारी की सीट पर उन्होंने अपना दावा ठोका था और ये एक बात जो लगातार वो दोहरा रहे थे कि सम्मानजनक समझौता नहीं हुआ तो दो सौ तैंतालीस की दो सौ तैंतालीस सीटों पर हम कैंडिडेट देंगे। क्या ये प्रेशर पॉलिटिक्स जो उनके तरफ से किया गया ये काम कर गया कि दिलीप जायसवाल को आकर मुलाकात करनी पड़ी?
वो प्रेशर पॉलिटिक्स में कितनी ताकत है उनके अंदर, ये सब लोग जान चुके हैं, इसलिए वो धमकी और दबाव तो कोई उनकी बात मानेगा नहीं।
हम्म
मगर ये है कि पुराना रिश्ता रहा है और बीजेपी हमेशा से चाहती रही है कि वो साथ रहें।
ये पारस से दिलीप जायसवाल की मुलाकात क्या चिराग के लिए चिंता का विषय है?
चिराग के लिए ज़रूर चिंता का विषय है, चिराग के माथे पर परेशानी ज़रूर हुई होगी।
हम्म
जिस तरह से चिराग से थोड़ी सशंकित भी हो गई है बीजेपी, जिस तरह से उन्होंने आरक्षण वाले मसले पर, क्रीमी लेयर के मसले पर जिस तरह से भाजपा के खिलाफ अलग स्टैंड लिया, बंद का समर्थन तक कर दिया उन्होंने, तो इससे भारतीय जनता पार्टी जरूर अंदर खाने नाराजगी चिराग के प्रति है।
हम्म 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 मर जी बिल्कुल। लेकिन ये तो समर्थन पशुपति पारस के तरफ से भी किया गया है।
पशुपति पारस की ओर से किया गया तो वो तो बेचारे अलग थलग पड़े हुए हैं, उनको एन डी ए में पूछ कहाँ कोई रहा है, ना एन डी ए में पूछ रहा है ना महागठबंधन में पूछ रहा है।
हम्म हम्म
तो अपनी अहमियत दिखाने के लिए वो कुछ कुछ करते रहते हैं, जैसे बयान दिया कि दो सौ तैंतालीस पर खड़ा कर देंगे, दो सौ तैंतालीस पर कैंडिडेट भी नहीं मिलेगा उनको, तो उसी तरह ये समर्थन भी उन्होंने दिया।
हम्म हम्म हम्म
मगर ये चिराग के लिए ज़रूर चिंता का विषय है और चिराग को काबू में रखने के लिए ये इस बात की संभावना है कि बीजेपी पशुपति पारस का इस्तेमाल करे, जिंदा रखे, उनको ताकतवर भी बनाए, तो ये एक राजनीति आगे की हो सकती है।
जिंदा रखेगी उन्हें, हम्म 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 बिल्कुल। तो जिस तरीके से बिहार में राजनीतिक घटनाक्रम अब इन दिनों थोड़ा ज़्यादा बढ़ते दिखाई दे रहा है, उसको लेकर कई तरह के कयास हैं। बीते दिन नॉमिनेशन पर्चा जो है वो उपेंद्र कुशवाहा और मनन मिश्रा ने राज्यसभा के लिए भरा, लेकिन उपेंद्र कुशवाहा को झटका ही लगा। चार साल के बजाय दो साल का कार्यकाल उन्हें एन डी ए से मिला है। मनन मिश्रा जो अचानक से सामने आए, उन्हें चार साल का कार्यकाल मिल गया। अब श्याम रजक ने राजद छोड़ दिया है, जदयू में आने की पूरी संभावना जताई जा रही है। कहा जा रहा है कि फुलवारी की सीट को लेकर नीतीश कुमार से डील हो गई है, आगे देखना होगा क्या होगा। और वहीं दिलीप जायसवाल और पशुपति पारस की मुलाकात निश्चित तौर पर चिंता के का विषय चिराग पासवान के लिए बन चुकी है। आप इस पर क्या राय रखते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।